पूरी दुनिया को यह बताया गया कि sahdev का एक्सीडेंट हुआ है। अगर हम कहें कि sahdev का एक्सीडेंट नहीं हुआ है, उन्हें मारने की साजिश थी, तो आप क्या सोचेंगे? जी हाँ, मैं आपको पूरा सबूत दूंगा। एक video इंटरनेट पर तेजी से वायरल चल रहा है और वायरल वीडियो में दावा किया जा रहा है कि sahdev का एक्सीडेंट नहीं बल्कि उनको मारने की बड़ी साजिश रची जा रही थी और ये साजिश लंबे वक्त से चल रही थी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि आखिर sahdev को कौन मारना चाहता है, sahdev एक्सीडेंट हुआ है या फिर उनका एक्सीडेंट कराया गया है। ये तमाम चीजें सामने आ गई है। आपको पता है कि badshah ने sahdev के एक्सीडेंट पर एक बड़ा बयान दे दिया था। आखिर badshah का वो कौन सा बयान है जिसके बाद से पूरी तरह खलबली मच चुकी है? मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा और सुनाऊंगा भी। इसके पहले आप जान लीजिए कि badshah ने sahdev को लेकर सबसे पहले क्या कहा था। badshah ने साफ तौर से कहा था कि sahdev के इलाज में जितने भी खर्च आएंगे वो हम पे करेंगे। ये तमाम चीजें लोगों को पता है, लेकिन आज हम वो सच्चाई आपके सामने लेकर आए हैं जिस सच्चाई के बाद वाकई में आपके भी हवा उड़ जाएंगे। जी हां, sahdev के एक्सीडेंट पर बड़ा खुलासा हुआ है। बताया यहां तक जा रहा है कि sahdev को एक्सीडेंट में मारने के लिए लंबे वक्त से साजिश चल रही थी और एक्सीडेंट के दौरान आखिर क्या हुआ, एक्सीडेंट का आखिर वो कौन सा वीडियो है, एक्सीडेंट के वक्त कौन-कौन से लोग वहां पर मौजूद थे, किन लोगों ने उन्हें उठाकर अस्पताल तक पहुंचाया, ये सारे सबूत, सारे गवाह हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि sahdev के एक्सीडेंट पर सवाल क्यों खड़े हो रहे हैं, sahdev के एक्सीडेंट पर आखिर कौन सा खुलासा हुआ है। मीडिया में यह खबर चल रही है कि sahdev जब शहर से अपने गांव की तरफ लौट रहा था तो वो अपने पिता के साथ लौट रहा था। बाइक उनके पिता चला रहे थे, पीछे sahdev बैठा हुआ था और एक्सीडेंट रेत की वजह से हुई। गाड़ी काफी रफ्तार में थी और सड़क पर रेत था, रेत पर चक्का फिसला, एक्सीडेंट हो गया, sahdev को गंभीर चोटें आई। लेकिन यह साफ तौर से गलत है। मैं आपको बताता हूं कि sahdev के पिता ने क्या कहा है। sahdev के पिता ने साफ तौर से कहा है कि एक शख्स sahdev के साथ शहर से गांव की तरफ आ रहा था, यानी कि यहां पर यह क्लियर हुआ कि sahdev के पिता बाइक नहीं चला रहे थे, sahdev के पिता sahdev के साथ नहीं थे। अब यहां पर यह सवाल उठता है कि जो लोग कह रहे हैं कि एक्सीडेंट हुआ है, मीडिया कह रही है एक्सीडेंट हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है तो जो इंसान बाइक चला रहा था आखिर वो कहां है, वो कौन है, आखिर उनको चोट लगी है या फिर नहीं लगी है, क्या वो अस्पताल में भर्ती है या फिर फरार है, ये तमाम चीजें मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। दोस्तों, sahdev के पिता ने उस शख्स का नाम नहीं लिया है जो sahdev के साथ शहर से गांव की तरफ लौट रहे थे। हो सकता है कि sahdev के पिता को उन्होंने धमकी दी हो। जी हाँ, ये तमाम चीजें सामने आ रही है और वक्त बीतने के साथ साथ सच्चाइयां भी सामने आ रही है कि बाइक चलाने वाले शख्स को चोट क्यों नहीं लगी, क्या sahdev के एक्सीडेंट को दुर्घटना की शक्ल देने की कोशिश की जा रही थी, ये तमाम चीजें सामने आ रही है। दोस्तों, sahdev एक विख्यात लड़का है जिन्होंने Bachpan ka pyaar गाना गाकर पूरी दुनिया में अपनी पहचान बना ली थी और उन्हें badshah ने भी अपने साथ गाने का बड़ा मौका दे दिया था। लेकिन sahdev के एक्सीडेंट ने वाकई में लोगों को चकित कर दिया है और वक्त बीतने के साथ साथ परत दर परत सच्चाइयां भी सामने आती जा रही है।
जाने मेरी जाने मन, Bachpan ka pyaar मेरा भूल नहीं जाना रे।
दोस्तों, जब सिंगिंग और डांसिंग की बात सामने आए तो सपना चौधरी पीछे कहां रह सकती है।
आपको पता है कि किस तरीके से पूरी दुनिया में sahdev इंटरनेट पर वायरल चल रहा है और हर इंसान इनकी आवाज को सुनना चाह रहा है और हर बड़े कलाकार इनके गाने पर डांस करना चाह रहा है। जी हाँ, sahdev का एक नया गाना आ गया है जिस पर एक बड़ी हस्ती ने डांस किया है। मैं आपको पूरा वीडियो दिखाऊंगा। लगातार बॉलीवुड के बड़े बड़े star, producer, director, music director Sahdev और इनके गाने को अपने साथ जोड़ना चाह रहे हैं। आप देखिए कि किस तरीके से बड़े बड़े लोग जो कि बॉलीवुड में बड़े नाम रखते हैं, जो कि सिंगिंग और डांसिंग की दुनिया में बड़े नाम रखते हैं, वो भी इनके साथ गाने के लिए और इनके साथ डांस करने के लिए रेडी है और डांस कर रहे हैं। जी हाँ, मैं आपको पूरा वीडियो दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से sahdev आज बड़े बड़े लोगों के साथ डांस कर रहा है। ये वही बच्चा है जो कि छत्तीसगढ़ के sukma में रह रहा था, बेहद ही गरीब बच्चा। पांचवी क्लास में इन्होंने गाना गाया था, टीचर ने वीडियो बनाकर अपलोड कर दिया। ये सब कुछ दो साल पहले हुआ था। पांचवी क्लास में जब ये बच्चा था तो वीडियो अपलोड किया गया था। अब बच्चा सातवीं क्लास में, दो साल बाद जाकर इनका वीडियो इंटरनेट पर वायरल हुआ। badshah ने वीडियो को देखा, फिर badshah ने खुद sahdev को कॉल करके अपने पास बुला लिया। badshah की वजह से ही आज ये इतना पॉपुलर है और इनका कंडीशन अच्छा हो गया है। दोस्तों, sahdev मजदूरी कर रहा था। सुनने में आपको अटपटा लग रहा होगा कि एक छोटा सा बच्चा मजदूरी कर सकता है क्या? जी हाँ, ये सच है। सातवीं क्लास में ही इस बच्चे को पढ़ाई छोड़नी पड़ी क्योंकि इनके घर में खाने के लाले पड़ रहे थे। बस इनके पिताजी हैं जो कि मजदूरी करके किसी तरह घर का भरण पोषण कर रहे थे, लेकिन इस बच्चे को भी मजदूरी में कूदना पड़ा क्योंकि पूरे घर का पेट ठीक से नहीं भर पा रहा था। आप देखिए कि किस तरीके से देश में गरीब बच्चे, टैलेंटेड बच्चे की स्थिति है। वाकई में सरकार और प्रशासन पर सवाल खड़े होने चाहिए। आज ये बच्चा पॉपुलर हुआ तब जाकर छत्तीसगढ़ के सीएम बघेल इनके घर आते हैं। पहले क्यों नहीं आए, पहले इनकी मदद क्यों नहीं की, ये एक बड़ा सवाल है। अब वो राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए इनका घर आ रहे हैं, इनसे गवा रहे हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लगातार sahdev को बड़े-बड़े लोगों के साथ गाने का मौका मिल रहा है, बड़े-बड़े लोगों के साथ स्टेज शो करने का मौका मिल रहा है। बाकायदा इन्हें badshah ने अपने पास तो बुला ही लिया है और जिस तरीके से अभी इनकी पॉपुलैरिटी है, आने वाले वक्त में ऐसा लग रहा है कि ये बॉलीवुड का बहुत ही बड़ा सिंगर बनेगा। जिस तरीके से बॉलीवुड खेल जगत, देश के लोग इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, ये उम्मीद जताई जा रही है कि फरमानी नाज और sahdev आने वाले वक्त में पूरी दुनिया पर सिंगिंग के तौर पर राज करेगा। जी हाँ, इनकी आवाज बेहतरीन है, इसके साथ साथ लोगों का इनके साथ इमोशनल अटैचमेंट है। जी हाँ, ये गरीबी भरी जिंदगी जी रहे थे। लोग कह रहे हैं कि इतना गरीब होने के बावजूद भी इन लोगों ने अपने टैलेंट को जिंदा रखा, टैलेंट को किस तरीके से पूरी दुनिया के सामने लाया, ये काबिल तारीफ है। इनसे लाखों लोगों को प्रेरणा मिलती है। जो लोग आज भी गरीबी और गुमनामी भरी जिंदगी जी रहे हैं, सड़कों पर जी रहे हैं, लेकिन उनमें अच्छा टैलेंट है, उनमें एक हौसला जगा है। वो लोग कह रहे हैं कि अगर ऐसे लोग भी बॉलीवुड या फिर उससे ज़्यादा ऊंचा मुकाम पा लेते हैं तो हम लोग क्यों नहीं पाएंगे। जी हाँ, ये वाकई में प्रेरणा का स्रोत है। दोस्तों, सबसे पहले आप फरमानी नाज की आवाज को सुनिए और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से फरमानी नाज और sahdev ने भी मिलकर गाना गाया है।
आजा
आजा। मेरा दिल ये पुकारे आजा, मेरे गम के सहारे आजा। मेरा दिल ये पुकारे आजा, मेरे गम के सहारे आजा। तू नहीं तो ये रुत ये हवा क्या करूँ क्या करूँ। तू नहीं तो ये रुत ये हवा क्या करूँ, दूर तुझसे मैं रह के भला क्या करूँ क्या करूँ। सुना सुना है जहाँ अब जाऊँ मैं कहाँ, बस इतना मुझे समझा जा। मेरा दिल ये पुकारे आजा, आजा। आजा। मेरा दिल ये पुकारे आजा।